हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ बहुत ही लजीज गार्लिक चिली चिकन की रेसिपी शेयर करेंगे। ये आपने ना पहले बनाई होगी ना खाई होगी। तो चलिए मज़ेदार सी ये रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
चिकन में तो
बनाने के लिए हमने ऑयल गर्म करने रख दिया है। यहाँ पर हमने ली है वन टीस्पून ज़ीरा लिया है, सात से आठ हरी इलायची ली है और वन टीस्पून ही काली मिर्च ली है। इन सारी चीज़ों को गर्म तेल में हमें डालकर फ्राई कर लेना है। इसी के साथ तीन मीडियम साइज़ की ली हैं प्याज, जिन्हें हमने मोटे मोटे स्लाइसेस में काट लिया है। ये हम ग्रेवी के लिए मसाला तैयार कर रहे हैं तो सारी चीज़ें देखते जाइए और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी ये चिकन बनता है। इसी के साथ 10 से 12 लिए हैं काजू, ये भी हमें इसी में डालकर इसी के साथ फ्राई कर लेने हैं। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी ये गार्लिक चिली चिकन बनकर तैयार होने वाला है। अब यहाँ पर एक अदरक का टुकड़ा लिया है, एक इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है। साथ ही एक शिमला मिर्च को भी इस तरह से डाइसिस में काट कर हमने डाल लेना है। इसी के साथ लिया है तीन बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, इनको भी ऐसे ही रफली चॉप करके इसमें डाल लेना है और सारी चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेना है। मसाले को हमें अच्छी तरह से इसे भून लेना है क्योंकि हमें इसे फिर बाद में भूनने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब वन टीस्पून इसमें हमने डाल दिया है नमक और नमक डालने के बाद सारी चीज़ों को अच्छे से सॉफ्ट एंड यूनिक स्टाइल में हमने ये गार्लिक चिली चिकन बनाया है। तो आप लोग एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो ये अच्छे से भूनने लगा है। अब यहाँ पर हम इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया। ये हमने डंडियों के साथ ही डाला है। बहुत ही इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है इस ग्रेवी के अंदर, तो ये ज़रूर अगर आपके पास है तो ऐड कीजिएगा। अब सारी चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेना है। इसका, इन सारी चीज़ों का कच्चापन हमें बिल्कुल दूर कर लेना है। तो मसाला हमारा बिल्कुल भुन चुका है। अब गैस की फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा करेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसे ग्राइंड करना है। अब एक कढ़ाई में हमने ऑयल ले लिया है। ये हमने हाफ कप से कम ऑयल लिया है। 700 ग्राम चिकन को अच्छी तरह से वॉश कर लिया था। ये इसमें डालकर हमें इसका अच्छे से कलर चेंज कर लेना है। जब ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा तब हम इस इसे निकाल कर अलग रखेंगे और नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। तो देखिए इसका कलर अच्छे से चेंज हो चुका है। अब इसे निकाल कर अलग रखेंगे।
तो सारा चिकन निकाल लिया है। अब यहाँ पर हमने 20 से 25 गार्लिक की कलियाँ लेकर उसको बिल्कुल फाइन चॉप कर लिया है। ये इसी तेल में हमने डाल ली है। इसी तेल के अंदर हमें ये फ्राई करना है। बहुत ही फ्लेवरफुल ये ऑयल है, इसी में हम ये गार्लिक अच्छे से फ्राई करेंगे। अब यहाँ पर हरी मिर्च का पेस्ट बनाकर हमने रखा है। ये 15 से 16 हरी मिर्च लेकर उसका पेस्ट हमने बनाया है। बाकी नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड किया कीजिए, लेकिन ये थोड़ा सा चटपटा अच्छा लग, लगता है ये चिकन जो है ना, गार्लिक चिकन, तो इसमें हरी मिर्च का ही फ्लेवर आना है। तो यहाँ पर हमने थोड़ी सी ज़्यादा ही ऐड की है। हमारी जो हरी मिर्च है ये काफ़ी तीखी भी है, तो टू टीस्पून के बराबर ये हरी मिर्च हमने इसमें ऐड की है। अच्छी तरह से फ्राई करने के बाद अब इसमें फ्राई किया हुआ चिकन हमने ऐड कर लेना है। ये डालने के बाद अच्छी तरह से मिक्स करना है। अब इसी के साथ एक कप दही को अच्छी तरह से फेंट कर इसमें डाल लेना है और दही डालकर हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। दही आप अपने, आपको अगर खट्टा ज़्यादा पसंद हो तो आप इसमें आधी कप दही और ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमने टमाटर भी ऐड किए हैं। अब इसमें थोड़ा सा हमने नमक ऐड किया है, क्योंकि मसाले में भी हमने वन टीस्पून नमक ऐड किया था, तो ख्याल से डालिएगा। वन टीस्पून यहाँ पर हमने ऐड किया है इसके अंदर चाट मसाला। इसका फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त आने वाला है, तो चाट मसाला भी इसमें ज़रूर जाएगा। अब जब तक ये भुनता है तब तक हम अपना जो मसाला हमने अलग फ्राई करके रखा है सारी चीज़ों को, उसको हमें अब ग्राइंड करना है। वो ठंडा हो चुका है, तो गैस की फ्लेम हल्की करके अब हम ये मसाला पीस कर पहले तैयार करेंगे। तो ये मसाला पीसने के बाद हमें छान लेना है। छान कर ये सारा मसाला हमें चिकन के अंदर ऐड करना है। तो देखिए ये मसाला हमने छान कर ऐड किया है, बिल्कुल स्मूथ ग्रेवी ये बनकर तैयार होने वाली है। बहुत ही लजीज, बहुत ही टेस्टी ये गार्लिक chilli chicken बनकर तैयार होगा। ये आप रोटी से खाइए, पराठे से खाइए या तंदूरी रोटी से, नान से, कैसे भी आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। अब इसे कवर करके 20 से 25 मिनट हम इसे पकाएंगे ताकि चिकन अच्छी तरह से गल जाए। तो देखिए 20 से 25 मिनट हमने इसे लो फ्लेम पर पकाया है। आप देख सकते हैं।
बहुत ही बेहतरीन हमारा चिकन जो है बनकर तैयार हो चुका है। मसाला हमारा काफ़ी पहले ही भुन चुका है, इसे हमें और बहुत ज़्यादा भूनने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर हमें ऐड करना है इसमें आपको ऑयल जितना चाहिए उसके हिसाब से आप इसमें बटर ऐड कर सकते हैं।
बटर बटर आप कम ज़्यादा कर सकते हैं।
ऊपर से डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया और हमारा बहुत ही लज़ीज़, बहुत ही ज़ायकेदार चिली गार्लिक चिकन बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे डिश आउट करते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार हमारा गार्लिक चिली चिकन बनकर तैयार हुआ है। आप इसे रोटी से, पराठे से, जैसे आपका दिल चाहे आप खा सकते हैं। तो फिर वीडियो कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ये रेसिपी शेयर करना मत भूलिएगा।